नमस्कार, मैं त्रिपुरारी मिश्रा, आप देख रहे हैं Devbhoomi news. STF special task force ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो क्या कुछ मामला था, किस बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है? हमारे साथ STF इंचार्ज अग्रवाल सर हैं, हम सीधे उनसे बात करते हैं मामला कुछ क्या था। सर, किस चीज़ को लेकर पीसी की गई है, क्या कुछ मामला था इसमें?
देखिए, काफ़ी समय से हम लोग को शिकायतें मिल रही थी कि कुछ डॉक्टर्स हैं जो कि फ़र्जी डिग्री पर प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो मोस्टली इसमें B M S Ayurvedic doctors थे। तो इस संबंध में जब हमने जांच शुरू की तो प्रथम दृष्टया हमें 36 डॉक्टर्स ऐसे आइडेंटिफाई हुए उत्तराखंड में जो कि फ़र्जी डिग्री पर प्रैक्टिस कर रहे थे। तो उस संबंध में हमने कल एक मुकदमा पंजीकृत किया है, दो डॉक्टर्स को गिरफ्तार किया है और उनसे जब पूछताछ की गई तो जिस जो व्यक्ति इनको फर्जी डिग्री बनाकर देता था उसके उस गिरोह के एक सदस्य को गिरफ्तार किया गया है और उसके कब्जे से काफ़ी बड़ी संख्या में ब्लैंक डिग्री और कई सारी फर्जी डिग्री, फर्जी मोहरें इत्यादि बरामद की गई हैं। इसमें क्योंकि इन्वेस्टिगेशन अभी प्रचलित है, कुछ और इस गिरोह के सदस्य हैं जो कि अभी वांछित चल रहे हैं, जिनको शीघ्र ही गिरफ्तार किया जाएगा। ये काफ़ी नेशनल लेवल का, बड़े लेवल का गैंग था जो कि न केवल उत्तराखंड में बल्कि अन्य स्टेट्स में भी ऐसी फर्जी फर्जी डिग्री बनाकर लोगों को प्रोवाइड करता था, जिस आधार पर कई सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो कि प्रैक्टिस कर रहे हैं।
आ, सर, कहीं ना कहीं आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि तो, टोटल 36 डॉक्टरों को चिन्हित किया गया है और जो बाबा ग्रुप ऑफ कॉलेज मुजफ्फरनगर का, तो ये सर कॉलेज का संचार कब से चल रहा था, इसमें कौन-कौन से शामिल थे, क्या ये जो पकड़े गए हैं उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से, इनका क्या पिछला भी कोई आपराधिक रिकॉर्ड हो?
देखिए, बिल्कुल जैसा हमने बताया कि दो डॉक्टर से जब पूछताछ में पता चला कि कौन सा गिरोह था जो कि इस तरह की फर्जी डिग्रियां बना रहा था, तो ये बेसिकली मुजफ्फरनगर बेस्ड लोग हैं जो कि काफ़ी समय से इस तरह का कार्य कर रहे हैं। इनके विरुद्ध यूपी पुलिस ने भी काफ़ी मुकदमे पहले दर्ज किए हैं। इसमें गैंगस्टर एक्ट में भी मुकदमा इन पर दर्ज हुआ था। इन्होंने जो इस तरह से इलीगल पैसा कमाया है, डिग्री फर्जी डिग्रियां बनाकर लोगों से इकट्ठा किया है, उसके आधार पर उन्होंने उस पैसे से इन्होंने एक वहाँ पर एक कॉलेज बना रखा था और काफ़ी बड़े लेवल पर कॉलेज बनाकर वहाँ पर उसको संचालित कर रहे थे। उस संबंध में आगे की जांच मुजफ्फरनगर पुलिस द्वारा की जानी है कि वो मान्यता प्राप्त कॉलेज था या क्या उसकी आगे गतिविधियाँ थीं, उस संबंध में वहाँ की पुलिस इसमें आगे कार्रवाई करेगी।
अ, सर, ये मतलब कि फिर कैसे पता चला कि मतलब कोई फर्जी कॉलेज बना के मतलब डिग्रियां बांट रहा है, तो ये STF को कहाँ से लिंक मिला, क्या कुछ था कि मतलब पकड़े जाएं? क्योंकि सर हेल्थ के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, कहीं ना कहीं जब डॉक जब वो जो फर्जी डिग्री ले रहा है उसको अनुभव ही नहीं है तो वो उपचार क्या करेगा, क्योंकि अपने आप माम अपने आप में बहुत बड़ा ये मामला है।
देखिए, बिल्कुल ठीक कहा आपने, लोगों की पब्लिक हेल्थ और सेफ्टी से जुड़ा हुआ मैटर है। दिल्ली के काफ़ी लोग, सैकड़ों लोग इन डॉक्टर से इलाज कराते होंगे, तो इसीलिए जब हमारे इसको सूचना मिली तो हमने काफ़ी गंभीरता से इसमें काम किया।
पूरी टीम को हमने इसमें लगाया हुआ था। जहाँ तक इसकी कॉलेज की बात है, ये पहले इनका कोई कॉलेज नहीं था, ये काफ़ी समय से, लंबे समय से ये गिरोह ये कार्यरत है और ये लोग अपने अलग-अलग ऑफिस से ये फर्जी डिग्रियाँ बनाकर लोगों को प्रोवाइड किया करते थे। तो जैसा मैंने बताया कि उसी से जो इन्होंने अवैध पैसा, इलीगल पैसा इन्होंने कमाया, उससे इन्होंने कॉलेज खड़ा किया है, उसको संचालित कर रहे हैं। वो कॉलेज किस प्रकार का है, कहाँ से मान्यता प्राप्त है या नहीं है, उस संबंध में आगे की कार्रवाई यूपी पुलिस के द्वारा की जानी है।
फिर जैसा कि देखा जाए कि जो जब भी कोई <clears throat> कोई भी डिग्री लेता है, एनओसी दी जाती है कि इसी एनओसी के आधार पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपनी क्लीनिक खोल सकते हैं, तो इनको एनओसी भी मिल गई थी। क्या कुछ लगता है कि इन जो ये डॉक्टर फर्जीवाड़ा जो हुआ है, इसमें क्या कुछ मिली भगत भी होगी?
देखिए, ये जो डॉक्टर्स थे, भारतीय चिकित्सा परिषद उत्तराखंड की जो ब्रांच है उसमें रजिस्टर्ड थे। तो उनका रजिस्ट्रेशन कैसे हुआ, उनके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कैसे हुआ, उसके वेरिफिकेशन में क्या कमी रही, किसकी संलिप्तता रही, उस संबंध में आगे इन्वेस्टिगेशन में ही क्लियर हो पाएगा।
तो आप देख सकते हैं जिस प्रकार से उत्तराखंड में एक बड़ा गिरोह पकड़ा गया, कहीं ना कहीं STF की बहुत बड़ी कामयाबी है कि जिस प्रकार से मुजफ्फरनगर में फर्जी कॉलेज के नाम पे, फर्जी डिग्री के नाम पे डिग्री बांटी जा रही थी और जो डॉक्टर बनने के लायक भी नहीं है उन्हें डिग्री दी जा रही थी और वो अपना कहीं ना कहीं इस आड़ में अपना कहीं ना कहीं प्राइवेट क्लिनिक चला रहे थे और लोगों के लोगों के स्वास्थ्य के साथ कहीं ना कहीं एक मजाक और खिलवाड़ हो रहा था।